करने वाले हम निफ्टी 50 के बारे में कि कल कैसे प्लैनिंग करनी है विकॉज कुछ तो दमाकेदार कल भी हो सकता है विकॉज अगर हम आज बात करें तो आज अच्छा मुमेंटम डाउन साइट से मिला और हमने उसको कैप्चर किया मौर्निंग में जो फॉल आया वो भी हमने कैप्चर किया इवनिंग में जो पुल बैक आया वहां तो क्या शांदा ट्रेड बनी 137 रुपे का प्रीमियम 260 प्लस गया जो हमने अपने मेंबर्स को ट्रेड में दिया था प्रूफ के साथ सब कुछ दिखाऊंगा कल की सबसे पहला काम है आप वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसा जो भी आगे आपके पास आए आप मिस ना करो सबसे पहले हम दिखा देते हैं आज हमने आप लोग को क्या ट्रेड दी हमारे मेंबर्स को क्या ट्रेड दी क्या प्रॉफिट बना ठीक है स market बहुत ज़्यादा ट्रैपी था बहुत ज़्यादा लोगों का आज भी S.L. गया होगा ये एरिया में जहां पर एक red candle है एक green है एक green है तो एक green है एक green है एक red है एक red है तो green है तो ऐसे में लोगों पैसा नहीं बनायोगा लेकिन हम दिखाएंगे कि हमने कहां पैसा आज के दिन बनवाया तो यह रहा हमारा टेलिग्राम जाएए फटाक से जोइन करिए 1.4 के सब्सक्राइबर जिसमें आपको निफ्टी बेंग निफ्टी के बारे में सारे अपडेट मिल जाते है मॉर्निंग हुई हमारी मॉर्निंग में हमने आप लोग को लेवल्स दिये लेवल्स देने के बाद हमारा प्रॉफिट हुआ चालू क्योंकि उसके बाद हमारा पहला ट्रेड होता है सुबह ही सुबह 90% time हमारा ऐसा होता है कि morning में 10 वजे से पहले हमारा members का profit बन जाता है अच्छा खासा तो अगर हम इसमें बात करें तो nifty 50 के जो levels थे जो मैंने अपने members को दिये थे downside के वो 450 तक के थे उसके बाद 400 actually मैंने काफी नीचे तक काच level देती है थे मुझे लगा अगर fall कर जाएगा तो कल की तरह और जबरदस्त मौका में लेगा बट वैसा नहीं हुआ 450 तक हम आई तिंग फिर sideways हो गए थे तो यह देखिए profit देखिए आप खतरनाख profit है profit देखिए आप profit देखिए profit देखिए आप यह जब market sideways था मैंने आप लोग को बताया profit देखिए आप यह हमारा एक view था कि market इस तरीके से गिर सकता है बट नहीं गिरा नहीं गिरा तो entry भी नहीं थी उसके बाद profit देखिए आप profit देखिए profit देखिए जबरदस profit है आज सब के profit है इसके बार हम बात करेंगे nifty 50 में 2100 का हमने call लिया था 137 के उपर वो हमारा 260 के आप जाके चेक कर सकते हो टाइमिंग है 149 पीम profit देखिए 10,000 का profit profit देखिए 2600 का profit profit देखिए पैसा double invest किया 22 निकाला 44 ठीक है profit देखिए 1200 profit देखिए 10,000 यह है आती था हूं so that आपको समझ में है कि हमारा maximum time ऐसा ही होता है कि हमारा profit सुबह ही सुबह हो जाता है यह देखिए को last है साड़े 10 का मैसे यह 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 सारा profit हमारा सुबह members का है ठीक है यह तो बात हो गई कि भाया profit हमारा क्या बना आप लोग को आमने trade का दिया था 80 point का trade बना था आज के दिन one go में वो था हमारा 47,800 के उपर plan और यहां पर हमारे एक सेगंड एक सेगंड सॉरी यह हमारा January 9 का है आज का देख लेते हैं कल हमारा 80 point बना था कुछ आज भी हमारा बना है एक सेगंड दो 47,300 के उपर scale only risk one because market is volatile यहां पर अगर आप देखोगे तो 80,90 point हमारे market ने पूरे किये थे 10 बच के 17 मिनट पर जाके देख ले ना 47,300 यहां पर मैंने clear cut जवाब को बताया था उसके बाद क्या लिखाता यह भी देखो 47,300 के पूल बैक आया है अब जब निकलेगा तब वाँ देखना एक बार green candle बनी है एक बार red बनी है उसके बाद जब निकला है तो one go में चला गया मैं bank nifty की वीडियो में इसको discussion में लाऊंगा तो जल्दी से जाओ और इसको join कर लो आपका फाइदा है अब बात करते हैं हमने आज अपने members को कहां कहां पे nifty में बताया था trade लेने के लिए जो बड़ी trade बनी थी वो हमने बिलकुर नीचे capture करने को बोला था जब हमारा premium 137 था और वो timing था कुछ ये trend line बन रही थी यहां कहीं पे हमने trade लेने के लिए अपने members को बोला था for the upside यहां पे market ने base बनाई यहां पे base बनाई देखो समझो एक चीज एक चीज समझो आपको कल और आज की बीच में क्योंकि कल भी मैंने एक premium दिया था वो भी 200 प्लस गया था आज जो premium दिया वो भी गया क्यों हो गया उसके पीछे का reason समझो पहले तो काफी को similar है इसलिए बताना चाहरा हूँ यहां पर अगर आप देखोगे market उपर जाना चाहरा था market ने यहां पर call वालों को फसाया और market put में चला गया same goes with the downside market नीचे जाना चाहरा था हर किसी का view था नीचे market जाएगा market ने put वालों को फसाया market उपर आ गया same logic जो मैंने कल डाला था वही logic आज डाला था कि market को निकलना होता तो इतना time pass नहीं करता market को निकलना होता तो यह वड़ी वड़ी वाया कल निफ्टी का 150 का premium 600 गया था प्रूफ यहां पर अगर मैंने यहां पर pin किये हुए है अगर यह देखो गया आप तो यहां पर यह रा pin कहां से पता चलता है पिन wait a minute wait a minute एक second दो मेरे भाई तो guys यहां पर देखो यह देख सकते हो आज का निफ्टी विट्व में 2400 जाके देख लेना कि कितना गया है दूसरा हमने एक यह देखो यह हमारा कल का है जिसमें हमने entry कराई थी 152 के उपर stack price लेना था only for scalping purpose bank nifty में इसमें दो बार entry थी पर 152 के उपर कराई थी एक बार 220 के उपर कराई थी देखे और उसके बार nifty कि यह नीचे देखो 134.5 के उपर कराई थी और यह 250 पलस गया था कल के दिन भी दूसरा तीसरा यह देखो fin nifty में entry कराई थी मैंने 151 यह गई थी 220 के उपर सब मुझे याद है क्योंकि मैंने दिया है तो मुझे सब याद है यह जाके देख ले ना इतनी बड़ी बड़ी दमाके दा अगर कोई और दे दे आप लोग को तो मुझे समझा दे ना वो भी इतने बकवास market के अंदर अब हम आत करेंगे कि कल क्या हो सकता है यह तो हो गई आज की बात market ने जहां रुका है exactly रुकना चाहिए वहीं पर market रुका चाह देखो market आया 2450 2450 से क्यों गूमा है चलो यहाँ पर एक बात दिखा देता हूँ मैंने कल बात कीती इसके बारे में यहाँ पर देखो यह gap बचा हुआ था मैंने आपको बोला था कि gap फिल हो जाएगा और gap फिल किया market ने और वहीं से वापस चला गया उपर तो हमने आज के दिन में nifty में तीन बार trade बोला अपने members को करने के लिए बता देता हूँ कब कब एक तो सुबह ही सुबह जो आप देखोगे यह candle में 60 से 70 में अपने member को 515 के नीचे बोला था और 515 से market आया था 450 साथ point से उपर का trade था इन 5 minute थीक है 5 minute की candle में ही बना उसके बाद एक बार हमने वापस से अपने members को बोला था 515 के नीचे ही दुबारा जब हमारा market यहाँ पर अगर आप यहाँ पर 15 EMA डालोगे न तो आपको यहाँ समझाएगा कुछ इस तरीके से चल रहा था 15 EMA for the downside और जब market हमारा यहाँ पर था न यहाँ बर इस टाइम पर मैंने कुछ बोला था market फिर उपर गया market नीचे आया तो यह थोड़ा सा time waste किया और उसको बड़ा सा fall दे दिया यहाँ पर भी बढ़िया बनता लेकिन शायद किसी ने लिया नहीं और तीसरा trade यह बना तो तीन trade बने आज निफ्टी में totally और जबकि आप अगर देखोगे तो यह पूरा market sideways है ठीक है उसके बाद भी हमने इसमें पैसा बनवाया क्या कल फिर से बनेगा यार कह नहीं सकते market है कभी तो मुझे भी trap करेगा ना वो तो अब बात कर लेतें कल की तो देखो market ने यहाँ पे इसका resistance एरिया है यहाँ पे इसका support एरिया है आपको planning करनी है आपका target होगा यह वाला level यानि की 21,680 का अगर हम upside निकलते हैं तो निकल सकते हैं chances हैं कल expire यह तो किदर भी तो एक बड़ा move आएगा और 680 निकालेंगे तो 720 यह एक range है market की जहां market हमारा थोड़ा रुख सकता है ठीक है तो आपका target क्या होगा अगर हम 640 निकालते हैं तो आपको यहां call में जाना है अपना stop loss maintain करके 680 की level के लिए then 680 से अगर आपको मिलता है bullishness तो आप जाएंगे 720 की level के लिए यह आपकी एक बड़िया trade बन सकती है morning time में ठीक है अब बात करें downside की तो देखो यहां पर हमें एक trend line देखने को मिल रही है हमें एक नीचे से trend line आ रही है और एक यह आपको एक छोटा सा support zone देखने को मिल रहा है तो मैं चाहूंगा कि यह निकल जाए उसके बाद आप plan करें for the put side कैसे एक second दो इसको निकाले कुछ pullback ले और फिर निकलेगा तब आपके लिए बड़िया trade बन सकती है downside के लिए otherwise मैं बोलूँगा कि यह वाला जो level है यहां पर यह जो आपको red candle देखने को मिल रही है यहां पर यह जो bullishness आई है यहां पर buyers activate हुए है तो आप इसके नीचे जाओ क्योंकि stop losses उनके इसके नीचे होंगे ठीक है यानि कि 2560 के नीचे वापस से market आपको यह range में ही लाके रख देगा 500 तक वापस आ सकता है 480 तक भी आ सकता है तो यह आपका planning होना चाहिए इस तरीके से सुबह का plan करेंगे call side में यह रहा put side में यह रहा यहां तक हम आराम से आ सकते हैं वापस से यहां जा सकते हैं और फिर जिस तरीके का momentum होगा live market में वो मैं आप लोग को उस टाइम समझा दूँगा कि कैसा क्या चल रहा है trade लेना है या नहीं लेना है market sideways है या नहीं है तो वो चीज फिर में उस टाइम पर आपको बताऊंगा the point is जो हम बता रहे हैं जो हम काम कर रहे हैं वो समझने की कोशिश करो उसके बाद ही आपको सब कुछ समझ में आएगा धीरे धीरे time दो यहां पर time चाहिए वीडियो को like करो channel को subscribe करो टेलिग्राम को जोइन करो comment section में जो पूछना है पूछ सकते हो मैं उसका answer आपको करके दे दूँगा market की closing अच्छी है तो अगर momentum बना trend हुआ अगर US का market अच्छा रहा तो हम कल वापस से 21,800 के आसपास नजर आएंगे तुम लोगों को तो वो चीज़ देखने है क्या market sideways हो जाएगा या फिर अच्छा momentum कल भी करेगा तैंगी so much मिलते हैं bank nifty के वीडियो में और बताएंगे bank nifty में आज क्या किया और किस तरीके से कल का plan है